Hello and welcome back to Tricks. आज हम लोग जानेंगे Israel के Iron Dome air defence system के बारे में। कैसे काम करता है ये, क्यों बनाया था इसको Israel ने, सारा डिटेल आज के इस video में हम लोग देखेंगे। Iron dome जो है वो एक शॉर्ट रेंज मिसाइल सिस्टम है जो कि सतह से हवा की तरफ फायर करता है। ये air defence system rockets, artillery mortars, aircraft, helicopter और अनमैन्ड एयर व्हीकल्स यानी कि ड्रोन्स, इन सबको इंटरसेप्ट कर सकता है। कैसे काम करता है वो देखते हैं। Iron dome के हर एक मिसाइल में थ्री यूनिट्स है। इन यूनिट्स को बोलते हैं हम लोग बैटरी। इसके जो थ्री यूनिट्स हैं वो अलग-अलग जगह प्लेस किए हुए रहते हैं, वो एक जगह नहीं होते। पहला पार्ट है उसका रडार, दूसरा कंट्रोल सेंटर और तीसरा इंटरसेप्टर मिसाइल। किसी भी Air defence system का दो मेन एलिमेंट होता है। पहला तो रडार जो कि इनकमिंग ऑब्जेक्ट को स्पॉट करता है, उसको ट्रैक करता है और उसकी ट्रेजेक्ट्री का अनुमान लगाता है। ट्रेजेक्ट्री मतलब उसका क्या रास्ता होगा, वो किस रास्ते में जाएगा। इन सब का अनुमान लगाने के बाद ये इंफॉर्मेशन वो भेज देता है कंट्रोल सेंटर के पास। कंट्रोल सेंटर में लगा होता है हाई स्पीड कंप्यूटर्स। इस कंट्रोल सेंटर को कहते हैं battle management and weapon control system. ये कंट्रोल एक तरह से लिंक की तरह काम करता है between radar and interceptor missile. ये डिसाइड करता है कि वेदर किसी इनकमिंग मिसाइल को इंटरसेप्ट करना है या फिर उसको गिरने देना है। अगर वो किसी हाई पॉपुलेशन एरिया में गिरने वाला है तो उसको इंटरसेप्ट किया जाएगा, अगर किसी खाली जगह में गिरने वाला है, कोई डैमेज नहीं होना है, तो उसको छोड़ देने का डिसीजन ये सेंटर लेता है। वंस it decides, ये इंफॉर्मेशन भेज देता है लॉन्चर को, लॉन्चर जहाँ की मिसाइल है। इस लॉन्चर में एक अपना इंटरनल रडार भी होता है जो कि गाइड करता है इसको टारगेट तक पहुंचने में। इसको लगातार गाइडेंस कंट्रोल सेंटर की तरफ से भी मिलती रहती है। वंस ये टारगेट के पास जब नज़दीक पहुंच जाता है तो इसके अंदर एक प्रॉक्सिमिटी फ्यूज़ लगा हुआ होता है, क्योंकि एग्जैक्टली मिसाइल को हिट करना आसान नहीं होता, इसीलिए अब अगर मिसाइल टारगेट के पास नज़दीक भी पहुंच जाता है तो ये फ्यूज़ बर्स्ट कर जाता है और लॉन्चर फट जाता है। इसके फटने से जो इनकमिंग मिसाइल है वो भी ब्लास्ट कर जाता है। तो इस तरह से ये Iron dome सिस्टम हमारा वर्क करता है। एक Iron dome यूनिट का लगभग कॉस्ट पड़ता है 50 मिलियन डॉलर्स, यानी कि वन यूनिट का कॉस्ट है 50 मिलियन डॉलर्स, जिसमें कि इंक्लूडेड है उसका कंट्रोल सेंटर, मिसाइल और रडार। इस यूनिट में जो लॉन्चर होता है वो तामिर मिसाइल होते हैं और एक इनकमिंग ऑब्जेक्ट को इंटरसेप्ट करने के लिए लगभग दो तामिर मिसाइल भेजी जाती है। इस तामिर मिसाइल की कीमत होती है लगभग एट्टी थाउजेंड डॉलर्स, जबकि जो इनकमिंग रॉकेट या मिसाइल होता है उसकी कीमत में भी हो सकती है लेस देन थाउजेंड डॉलर्स। तो इन कंपैरिजन एक मिसाइल को इंटरसेप्ट करने में Israel को काफ़ी खर्च करना पड़ता है। लेकिन एक्सपर्ट्स का कहना है कि मोर देन द कॉस्ट ये जो Air defence system है वो एक तरह से डिटरेंट का काम करता है। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं कि 14 नवंबर 2012 को Israel ने Hamas के फेमस लीडर अहमद जवारी को मार दिया था। Israel एक्सपेक्ट कर रहा था कि आफ्टर दिस रिटेलिएशन होगा और रॉकेट स्ट्राइक आएंगी तो उसने Iron dome पहले से डिप्लॉय करके रखा था और जब रिटेलिएशन आई, स्ट्राइक्स हुए, तो Iron dome ने बहुत ही अच्छे से इन मिसाइल्स को इंटरसेप्ट किया और विद इन सेवन डेज, मतलब by twenty first November cease fire हो गया। इसके पहले जब भी, भी एयर स्ट्राइक्स होती थी तो ये काफ़ी लंबा खिंचता था और Israel को काफ़ी डैमेज भी होता था, क्योंकि Israel छोटी कंट्री है तो उस पर स्ट्राइक करना और अंदर तक मिसाइल को पहुंचाना काफ़ी आसान होता है। इंडिया के पास कौन सी Air defence system है? तो इंडिया ने S 400 लिया है Russia से, जो लॉन्ग रेंज है। क्योंकि इंडिया का एरिया बड़ा है तो इंडिया को long range air defence system की ज़रूरत थी और इसको ऐसे मिसाइल की ज़रूरत थी जिसका range at least 300 to 400 kilometre हो। तो जो S 400 है वो काफ़ी लंबा एरिया कवर कर सकता है। Iron dome क्यों बनाना पड़ा Israel को? Iron dome से पहले Israel यूज़ करता था USA का Patriot air defence system. According to USA ये 94% इफेक्टिव है, लेकिन गल्फ वार में जब इराक यूज़ कर रहा था स्कड, जो कि Russia के द्वारा दिया गया था, और उसका अल हुसैन, उस समय Israel पे जो स्ट्राइक्स हो रहे थे उनको पेट्रियट Air defence system उतना इफेक्टिवली नहीं बचा पा रहा था। इसके पहले 2006 में लेबनान वॉर में भी काफ़ी एयर स्ट्राइक्स हुए और Israel को काफ़ी क्षति हुई। 2001 से पहले Hamas जनरली सुसाइड अटैक्स करता था, लेकिन उसके बाद इसने रॉकेट स्ट्राइक शुरू कर दी। फाइनली इसीलिए 2007 में Israel ने डिसाइड किया कि वो एक Air defence system डेवलप करेगा। तो राफेल एयर डिफेंस ने लगभग 7000 करोड़ का बजट बनाया, जिसको USA के द्वारा भी कुछ 1500 करोड़ रुपए की फंडिंग मिली और फाइनली 2011 में Iron dome को Israel ने डिप्लॉय किया। इसके बाद की कहानी हम लोग जानते हैं। ऑल्दो अभी ये बात भी चल रही है कि Iron dome अब उतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं हुआ, लेकिन Israel का कहना है कि समय के साथ Iron dome का कंट्रोल सेंटर और ज़्यादा डेवलप हुआ है, यानी कि ये बेहतर तरीके से असेस कर सकता है कि वेदर किसी मिसाइल को इंटरसेप्ट करना है या नहीं। इसीलिए ये हर मिसाइल को इंटरसेप्ट नहीं करता, इससे कॉस्ट की भी बचत होती है और एफिशिएंसी भी बढ़ती है। तो ये था हमारा आज का video. I hope कि आपको ये अच्छा लगा हो। मिलते हैं अगले video में, तब तक चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नेक्स्ट video के लिए बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। Thanks for watching, have a very nice day.